प्रैनिक राशी फल में आज हम चानेंगे चार नवंबर सोमवार का राशी फल आज का राहुकाल का समय है आट बच कर तीन मिनिट से नौ बच कर अठाईस मिनिट तक इस समय में कोई भी शुभकार्य न करी तो आईए देखते हैं आज का राशी फल क्या कहता है? मेश राशी मेश राशी के पॉजिटिव चीजों की बात की जाए तो कुछ यात्रा ज्यादा हो सकती है जिससे लाप प्राप्त होने के संभावना अच्छी है बाहर की यात्रा तथा बाहर के कामकास के शेतरों से अच्छी सफलता प्राप्त होगी अगर आपके निगेटिव चीज़े देखी जाए, तो अपने सगे सम्मंधियों से सामान्य व्यवहार बनाए रखी, तथा धन के आदान प्रदान पर नियंतरन रखी, यदि किसी तरह का परिवार में विवाद हो, तो हर तरह की मुश्किले सामने आती हैं, अगर आपके लव यदि आप धन प्राप्ति के लिए प्रयासत है, और किसी कार्य को करने का प्रयास कर रहे हैं, तो सफल होने के संभाव ना पाई जाती हैं, अगर आपके स्वास्त्य की बात की जाए, तो मानसिक अशान्ती तथा तनाव पूर्ण हो सकता है, समय को लेकर दिक्कते होंगी, आज आपका भाग गिशाली रंग है पीला और भाग गिशाली अंग है आठ, व्रिशब राशी, व्रिशब राशी के पॉजिटिव चीज़ों की बात की शाय, तो सोच समझ कर लिया गया फैसला, आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लेकर आएगा, पूर्व में की गई महनत का फल पदोनती के रूप में आपको मिल सकता है, किसी पुराने साथी से मुलाकात भी आश्चर्य चकित करने वाली और खुशी प्रदान कर सकती है, अगर आपके निगटिव चीज़े देखी जाए, तो समपत्ती के रख रखाव पर खर्च बढ़ सकता है, पारिवार साथी के साथ ताल मेल बनाने की कोशिश करी और उनकी छोटी मोटी गलतियों को नजर अंदाज करी, इसके अलावा उन पर क्रोधित न हो तो बहतर होगा, अगर आपके व्यवसाय की बात की जाए, तो नौकरी वालों को अधिकारी वर्ग से फाइदा मिल सकता है, कारुबा आनी बीमारी ठीक होती नजर आएंगे, आज आपका भाग्यशाली रंग है सफेर और भाग्यशाली अंख है साथ मिथून राशी, मिथून राशी के पॉजिटिव चीजों की बात कीशा है, तो आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा, काफे प्रसंद रहेंगे और भ देतर होगा, कार्य में सफलता प्राप्त करने में विलंब होने से अपनी राश हो सकते हैं, कोट कचरी जे सम्मंधित कार्यों में आपको भाग लेना पड़ सकता है, अगर आपके लव लाइफ की बात की जाए, तो किसी के साथ भावनात्मक सम्मंध से बन सकते हैं, और उस सम्मंध में आज कुछ अधिक भावनाशिल रहेंगे, अगर आपके व्यवसाय की बात की जाए, तो नौकरी में पदोननती के योग है, आपकी कार्य पद्धती से उच्च अधिकारी गंड आप पर प्रसंद रहेंगे, अगर आपके स्वास्त्य की बात की जाए, तो करकराशि के पॉजिटिव चीज़ों की बात की जाए, तो आज के दिन आप अपनी भावनाओं में सकरात्मक परिवर्तन मैसूस करेंगे, सभी कार्य आसानी से पूरे होंगे, जिससे खुद पर भरोसा बढ़ेगा, परिवार में कोई बड़ा आयोजन हो सकता है, अगर करेंगेटिव चीज़े देखी जाए, तो शार्विक्स पूर्ती का आभाव हो सकता है, और मानसी ग्रूप से भी चिंता बनी रह सकती है, थोड़ी बहुत समस्या आपको इस समय आ सकती है, अगर आपके लव लाइफ की बात की शाए, तो आपको उनसे कोई बात कहनी है, त तो व्यापार को विकसीत करने की ओर अधीक ध्यान देंगे, शेर और प्रोपर्टी में निवेश लाभधायक रहेगा, अगर आपके स्वास्तिय की बात की शाए, तो स्वास्तिय का ध्यान रखने की आवश्यक्ता है, यात्रा कुस्तागित करना आपके लिए लाभधायक आज आपका भाग गिशाली रंग है हरा और भाग गिशाली रंग है एक सीहराशी सीहराशी के पॉजिटिव चीज़ों की बात की जाए तो मानसीक रूप से खुशी की अनुभूती होगी नई जगहों पर भ्रहमन पर जाएंगे मित्रों का साथ उच्साहित रखेगा प्रति पर साइयम रखकर विवाद से बच सकते हैं रिष्टेदारों की वजल से तनाव उत्पन न हो सकता है अब धार में की आत्रा पर भी जा सकते हैं अगर आपके लव लाइफ की बात की शाए तो शुरुवात में पार्टनर पर भी आख मुन कर भरूसा न करी अपने रिष्ट की के योग है सहकर्मियों और अधिकारियों से भरपूर सहयोग मिलेगा अगर आपके स्वास्थ्य की बात की जाए तो स्वास्थ्य अभी कुछ नरम गरम रहेगा कुछ पुरानी बीमारी ठीक होती नजर आएंगी तो कुछ नए बीमारी का उत्व होता दिखेगा आज कन्याराश के पॉजिटिव चीजों की बात की जाए तो शभकार्य करने की प्रेरणा मिलेगी और पठन लिखन जैसे साहित्तिक प्रवृतियों में अभिरुची बढ़ेगी परिश्रम का अच्छा परिणाम आपको मिल सकता है काम में ततपरता और कुशलता आपकी प्रग मेहनत करने वाला है मेहनत और भागतोर इस समय से आदा करनी पड़ सकती है अगर आपके लव लाइफ की बात की जाए तो प्रेय व्यक्ति के साथ होने से आप आनंदित रहेंगी आपके प्रेम का रिष्टा वैवाहिक रिष्टे में तब्दील हो सकता है अगर आपके व्य प्रेयास में आप सफल रहेंगे अगर आपके स्वास्थ्य की बात की जाए तो सेहत को लेकर सतर्क रहे अतिसार की समस्या आपको घेर सकती है खासकर पीने के पानी को लेकर सतर्क रहे आज आपका भाग गिशाली रंग है बादामी और भाग गिशाली अंख है पाच तुल सुकून महसूस होगा घरेलू माहूल अनुकूल बना रहेगा अगर आपके निगेटीव चीज़े देखी जाए तो सहयोगी कार्य में व्यावधान अत्पन्न कर सकते है इसलिए संभल कर रहने की आवश्चक्ता है काम की अधिक्ता और भाग दोड की स्थिती रहने से मानसिक एवं शारिक रोप से धकान का अनुभव कर सकते है अगर आपके लव लाइफ की बात की जाए तो तनाव का माहूल बना रहेगा अनावश्चक पारिवारिक विवाद उत्पन्न होने की संभावना बन रही है अगर आपके व्यवसाय की बात की जाए तो कार्य शेत्र में काम की अधिक्ता रहेगी और सहयोगियों की मदद से सभी कार्यों में सफलता मिलेगी अगर आपके स्वास्थे की बात की जाए तो पायोरिया की समस्या से बचने के लिए नीम के पानी से दिन में दो बार मूख हंगाली वरना यह समस्या गंभीर हो सकती है आज आपका भाग गिशाले रंग है हरा और भाग गिशाले अंग है पाच व्रिष्चिक राशी व्रिष्चिक राशी के पॉजिटिव चीजों की बात की जाए तो आई के स्त्रोतों में वृध्धी होगी जिससे आर्थिक सित्य मजबूत बनी रहेगी सकारात्मक सोच वह आत्मविश्वास कारियों में सफलता दिलाएगा कार्यभार की अधिकता रहेगी लेकिन अपनी योग्यता और शमताओं का भरपूर लाब उठाए अगर आपके निगेटिव चीज़े देखी जाए तो जमीन जायदात के सौदे करने से पहले बुजुर्गों के सला अवश्च ले परिवार में वादेवात की स्थिती बन सकती है अगर आपके लव लाइफ की बात की जाए तो परिवार में सबका विश्वास जीतने का प्रयाद न करे तथा कोशिश करे कि सबके साथ मधूर सम्मन रहे इसके लिए आपको स्वायम अच्छे पोजिशन में रहने की आवश्च शक्ता है अगर आपके व्यवसाय की बात की जाए तो बेरोजगारों को रोजगार के अवसर मिलेंगे और सफलता प्राप्त होगी अगर आपके स्वास्य की बात की जाए तो पीट दर्ट की शिकायत उठ सकती है अपने पोश्चर के ब्रती इस समय आपको सतर्क रहना होगा आज आपका भाग गिशाली रंग है गोल्डन और भाग गिशाली अंग है छे धनूराशी धनूराशी के पोजिटिव चीजों की बात की जाए तो आज का दिन कारोबारियों के लिए अच्छा रहेगा आर्थिकलाप के प्रबल योग बंग रहे है पारिवारिक वादावरन आनंद प्रत रहेगा कार्य शेत्र से संबंधी त्यात्रा पर जा सकते है धार्मिक कार्यों में रुची लेंगी अगर आपके निगेटिव चीज़े देखी जाए तो घर में परिशानिया आ सकती है लेकिन साथी को छोटी छोटी बातों के लिए ताने देने से आपको बचना होगा कामकास में ज्यादा तनाव की चलती परिवार के जरूरतों को नजर अंदास कर सकते है अगर आपके लव लाइट की बात की जाए तो अगर आपका प्रेमी आपसे दूर रहता है तो इस समय आप उनसे मिलने का प्लान बना सकते है शादी शुदा जातक अपने जीवन साथी को कोई सप्राइस देने के बारे में सोच सकते है अगर आपके व्यावसाय की बात की जाए तो व्यापार में नई सौदे होने की संभावना बनेगी व्यापार विस्तार की योज रहें आप बना सकते है नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे अगर आपके स्वास्त्य की बात की जाए तो शारिरिक और मानसिक स्वास्य का ध्यान नहीं रख पाएंगे बहुत सारी परिस्थिती को आपको स्वयम चेतना से दूर ले जा सकती है आज आपका भाग गिशाली रंग है गुलाभी और भाग गिशाली अंग है साथ मकर राशी मकर राशी के पॉजिटिव चीजों की बात की जाए तो काम में मन लगेगा और महनत के अनुसार परिणाम मिलेंगे रुके हुए कारिया शरू होंगे जिससे मन में उत्साह रहेगा दामपत्य जीवन में सुख और संतोष का अनुभव होगा अगर आपके निगेटिव चीज़े देखी जाए तो वाणी पर सयम न रहेगा तो मन दुख के प्रसंग उपस्थित होंगे आपका उग्र और असयमित व्यवहार आपको समस्या में डाल सकता है अगर आपके लव लाइफ की बात की शाए तो प्रेम सम्मंध को लेकर स्थितिया अच्छे रहने वाली है प्रेम में प्रगार्था देखने को मिलेगी तथा प्रेमिजन के चहरे पर हमेशा मुस्कुराहट नजर आ सकती है अगर आपके व्यवसाई की बात की शाए तो व्यवसाई में पदोन्नती के योग है व्यावसाई क्षेत्र में भी अनुकूल वातावरन रहेगा अगर आपके स्वास्थिया की बात की शाए तो सेहत अच्छे रहेगी बाहर के खाने से परहेश करे अपने जीवन साथी के स्वास्थय का इस समय आपको ख्याल रखना होगा आज आपका भाग गिशाली रंग है कथाई और भाग गिशाली अंग है आठ कुम्भराशी के पॉजिटिव चीजों की बात की जाए तो आप बच्चों की उपचार करने की शक्ती मैसूस करेंगे वे अध्यात्मिक तोर पर धर्ती पर सबसे ज़्यादा ताकतवार और भावनात्मक लोग है उनके साथ आप खुद को उर्जा से लबरेस पाएंगे अगर आपके निगेटिव चीजे देखी जाए तो अगर आप विशेश अग्य की सला के बिनाने वेश करेंगे तो नुकसान मुम्किन है मन और अंजन के कारियों में धन का व्याय हो सकता है अगर आपके लव लाइफ की बात की शाए तो वैवाहिक जीवन में चीजे हाथ से निकलती हुई मालूम होंगी जीवन साथी से समवात कायम करना कठिन सिद्ध होगा किसी के प्रती बुरा व्यवहार रखने की कोशिश न करे अगर आपके व्यवसाय की बात की शाए तो कारोबार में आर्थी कलाब की सिती रहेगी और नौकरी में तरक्की के योग बनेंगे अगर आपके स्वास्थय की बात की शाए तो स्वास्थय का ध्यान रखी और यात्रा पर जाने से बचे आज आपका भाग किशाली रंग है नीला और भाग किशाली अंख है तीन, मीन राश मीन राशी के पॉजिटिव चीजों की बात की जाए तो आज का दिन मिश्रित फलदाई रहेगा दिन को रोमान चक बनाने के लिए करीबी दोस्तों और परिवार के साथ समय बिताए पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है अगर आपके निगटिव चीज़े देखी जाए तो कार्यभार अधिक रहेगा जिससे भाग तोड़ करनी पड़ सकती है लेन देन में सावधानी बरती और कोट कचहरी के कार्यों से बची अगर आपके लव लाइफ की बात की शाय तो एक दूसरे के प्रती भावविभोर हो सकते है तथा आप दोनों ही एक दूसरे के प्रेम सम्मंधों को अच्छी तरह से समझ सकते है जिससे एक दूसरे के उपर भरोसा जरूरत से जादा होगा अगर आपके व्यवसाय की बात की जाए तो नौकरी में आगे बढ़ने के अवसर प्राप्त होंगे धन सम्मन्धी मामलों में कुछ उतार चड़ाब देखने को मिल सकते है वही आई की तुलना में खर्च अधिक होने से आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है अगर आपके स्वास्त्य की बात की जाए तो स्वास्त्य का ध्यान रखने की आवसर शकता है काम की अधिकता से ठकान का अनुभव होगा आज आपका भाग गिशाली रंग है गोल्डन और भाग गिशाली अंग है पाग